गुड मॉर्णिंग एव्रिवान तो मेरा ये व्लोग यहां से सुरू होता है तो अभी सुभा सुभा उटके ही मक्षन ब्रेट खा रही हूँ और ये मक्षन है ये वो आमुल बटर नहीं है ये जो मक्षन है ना पूरा कृष्ण जी को भोग लगाते है वैसा वाला मक्षन मे रहा से एक दम फ्रेश और जिंदा था वो सभी और हम लोग उठने से पहले ही वो सम मर गया तो अभी मैं और कुंतर थोड़ी सी काम था हम दोनों का तो आधरकाट वारे में थोड़ा काम था तो इसलिए हम दोनों निकले थे तो अभी घर जाने से पहले ये जो ब्रीज है और सामने ही हमारा घर है, और ये जो binge है, और इस नदी का नाम शिलावति नदी, और ये पूल का नाम है भासा पूल, जो बिंगोली में यहाँ पे बोला जाता है, और ये जो पूल है ना, पूरा पूरी ये एकदमी बिना पिलर का बना हुआ है, इसमें नीचे में पूरा ही जो नाव है नाव की उपर बेस्ट है और ये बहुत ही इंट्रेस्टिंग है और ये बिटिश काल में बनाया हुआ ये पोल है जबी यहां का पानी का फ्लो उपर आता है तो धीरे धीरे ये फूल भी उपर आ जाता है तो बहुत ही इंट्रेस्टि भी था परे सबजी प्रॉम्ज से बना हुआ और थोरा भजी था तो लास्ट में चिकन भी था तो खाने में बहुत बहुत कुछ बनाके एकदम मम्मी ने सामने रेडी करके दे दिया और हम लोगों ने एकदम मजे से खाये हैं, लंच में एकदम दबाएं, प्रेकर शुरी कु कि एकदम मस्त हम लोग गप्पे मार रहे थे हम लोग एक साथ तो सब कुछ ही मम्मी ने बहुत रिलिशियस बनाया था तो अभी यह जो चिकन है चिकन भी बहुत ही रिलिशियस थी तो थिया था मुझे नहीं पता फिर भी चलो और यह जो व्यू है यह हमारे बैलकनी से पुर करता है यह वाला नदी और यहां पर हम लोग बैलकनी में बैठे बैठे यह जो व्यू आता है पुरा इंजॉय करते हैं बहुत ही सुंदर नजारा है बहुत ही अच्छा जगा है यह मेरा ससुराल का तो अभी चलो तुम लोग के साथ एक चीज सेयर करती हूं और वो है हमार और कुंतल का साधी वाला जो अलबम है बनाया था वो वाला तो यह अलबम में बहुत ही स्पेशल है और अभी जब आये हैं यहां पे तो आप लोगों के साथ इसलिए सेयर कर पा रही हूं अधरवाइस बैंगलोर में यह हम लोग नहीं लेखे गए तो यह तर पे बहुत अ अच्छा तपका बनाया हुआ था तो चलो इंजय करो और फिर बात करती हूं करती हैं कौता है तो आज का व्लोग इतना ही आप लोगों को कैसा लगा मुझे प्लीज कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखके बताईएगा और मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब और शेयर कम्मेंट करना मत भुलेगा और बेल आइकन प्लीज दबा दीजिएगा अगली व्लोग में फिर से मुलाकात होगा टाटा